बरसात के मौसम अभी स्टार्ट होने वाली है, बहुत सारी जगहों पे मानसून आ भी गई है और कहीं कहीं तो बहुत ज़्यादा गर्मी भी है। हमारे यहाँ तो बहुत ज़्यादा गर्मी है और इस गर्मी में ना बहुत ज़्यादा मच्छर, मक्खी, कॉकरोच, छिपकली बहुत ज़्यादा होते हैं। आज मैं आप सबके लिए बहुत अच्छे किचन के टिप्स लेके आई हूँ जो वाकई काम के हैं। चार ऐसे किचन टिप्स है जो आपके किचन में बहुत काम आएँगे। मच्छर मक्खी अगर हैं तो ये वाला टिप्स ज़रूर देखिएगा, पसंद आए तो भरपूर प्यार दे, लाइक करें, शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं पहला किचन टिप्स। तो देखिए, कभी भी हम इस तरीके का पार्सल मंगाते हैं तो इसके साथ एक डब्बा आता है और ये डब्बा ना काफ़ी मजबूत होता है। ऐसा नहीं होता है कि मतलब इसको कुछ यूज़ करेंगे और ये टूट जाएगा। काफ़ी हैवी भी होता है और मोटे गत्ते भी होते हैं। वैसे आप इस पर कोई भी क्राफ्ट की चीज़ें कर सकते हैं कलरिंग वगैरह करके, लेकिन मैं आज आपको किचन में बताऊंगी इसे कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले इसके जो ऊपर की हिस्सा है ना वो हम कट कर लेंगे। इस तरीके से कैंची से हमें कट करके निकाल लेना है। चारों तरफ का हिस्सा जो है ना बॉक्स बंद करने का वो हमें कट कर लेना, वो हमें नहीं चाहिए। अगर ये लगा के रखेंगे तो हम इसे ज़्यादा अच्छे तरीके से यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने कट कर लिया है। अब चाहे तो इसके ऊपर आप कवर चढ़ा दे। इस तरीके से जो कपड़े के बैग आते हैं ना, ग्रोसरी का सामान लेके आते हैं, ये ईजिली मिल जाता है और ये कपड़े का बैग काफ़ी यूज़फुल होता है किचन में। इस तरीके से डब्बे को हम पहना देंगे। और देखिए मैंने यहाँ पे दो तरीके से आपको बता रही हूँ। एक तो मैंने पीछे की तरफ बांध दिया इसे और दूसरा कि आप डायरेक्ट डब्बे को इसके अंदर घुसा दीजिए। अगर बड़ा बैग है तो आप इसके अंदर इजीली डाल दीजिए और इसे अच्छी तरीके से बांध दीजिए, नीचे की तरफ इसे पुश कर दीजिए। और ये देखिए बढ़िया सा ऑर्गेनाइजर बन के तैयार हो गया है। अब इसमें आप तेल की बोतल रखिए, नमक का डब्बा रखिए, सॉस के डब्बे रखिए, किचन में बढ़िया सा बढ़िया सा ऑर्गेनाइजर बन के तैयार हो गया। इसमें तेल के डब्बे रखिए, जो तेल है ना नीचे नहीं गिरते हैं और जो जितना भी गिरता भी है तो ये जो कपड़ा है ना बैग सोख लेता है। बहुत छोटा सा टिप्स है, इसे अपनाइएगा, पसंद आए तो भरपूर प्यार दे, इसे शेयर करें, लाइक ज़रूर करें। तो चलिए आगे देख लेते हैं, अगला टिप्स भी बहुत काम आने वाला है। देखिए कच्ची मूंगफली जो होती है ना, इसे फ्रिज में रखिएगा तो बहुत ही अच्छा रहता है, लेकिन बिना फ्रिज के लंबे टाइम तक आपको रखना है तो आपको बढ़िया सा टिप्स बता रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये मूंगफली कच्ची, इसमें बहुत जल्दी ना झिल्ली लग जाती है, मतलब पतले पतले जाले जैसे लग जाते हैं और वो मूंगफली हमारी पूरी बेकार हो जाती है। यहाँ पर आप एक काम करें, मूंगफली को हल्का सा सेक ले, कच्चापन जो होता है ना, नमी होता है, वो ख़त्म कर लेना हमें। आपको लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे हल्का सा सेक लीजिए और सेकने के बाद अच्छे से ठंडा हो जाए उसके बाद आप इसे किसी भी डब्बे में बंद करके बिना फ्रिज के किचन में स्टोर करके रखिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, बिल्कुल भी कीड़े नहीं लगेंगे। और एक काम भी आसान हो जाता है कि हमें चटनी वगैरह बनाना होता है तो हम इजीली लेके बना सकते हैं। कभी-कभी क्या होता है ना कि हमें जब चटनी बनाना हो तो मूंगफली को सेकना होता है, फिर हम चटनी बनाते हैं, लेकिन सेक के रखेंगे तो हमारे दो दो काम आसान हो जाएंगे। अब देखिए अगला टिप्स है कि देखिए मूंगफली के छिलके निकालने में ना थोड़ा सा टाइम लगता है। इस तरीके से हाथों से मसलेंगे तो ये निकल जाएगा। लेकिन एक और टिप्स बता रही हूँ, आप ले लीजिए इस तरीके का कपड़े वाला बैग। देखिए ये कपड़े वाले बैग कभी भी आए तो फेंकिए मत, किचन में बहुत काम आता है, मैं हर बार आपको यही बताती हूँ। इस तरीके से लेके इसको मसल लेना है और थोड़ा सा रगड़ना है और गुनगुना रहे ना मूंगफली सेके जब, उसी टाइम आपको ये काम कर लेना। ईजिली छिलका निकल जाएगा और कहीं फैलेगा भी नहीं, जितनी गंदगी रहेगी सब बैग के अंदर ही रहेगी।
मेरे कहने से नहीं, एक बार ये टिप्स ज़रूर अपना के देखिएगा। और आप लोग से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक ज़रूर करिएगा और इनमें से कौन सी टिप्स सबसे ज़्यादा अच्छी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और देखिए मैंने इसे थोड़ा सा इस तरीके से पटका और सारा छिलका निकल गया। थोड़ा सा और आप इसे अच्छी तरीके से करेंगे ना तो निकल जाएगा। अगर जहाँ आपको ढेर सारा मूंगफली के छिलके निकालने हैं ना तो ये वाले टिप्स ज़रूर अपना के देखिएगा। और आप लोग से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप इस वीडियो को कौन से सिटी से देख रहे हैं, कौन से गांव से देख रहे हैं, मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यहाँ पे देखिए मूंगफली जो है अच्छी तरीके से छिलके निकल गई है। अब इसे आप चाहें तो जो छलनी होती है मोटी वाली, मोटी जाली वाली, उसमें आप छान के इसके जो छिलके अलग कर सकते हैं या थोड़ा सा फटक देंगे तो छिलके ईजिली निकल जाएंगे। तो है ना काम के टिप्स, इसे अपनाइएगा। तो चलिए आगे बढ़ते, अगला टिप्स भी बहुत काम का है। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है फिनाइल की गोली।
घरों में आसानी से मिल जाएगी और ये बहुत सस्ते होते हैं। आपको कोई भी जो ग्रोसरी दुकान होता है ना वहाँ पे आपको मिल जाएगी। तो हमें ज़्यादा नहीं चाहिए, बस एक ही गोली चाहिए। इसी के साथ हम लेंगे एक कपूर की गोली। ये एक फिनाइल की गोली ली है और एक कपूर की गोली है। अब इसे हमें तोड़ लेना, पाउडर बनाना है। तो यहाँ पर देखिए जो कूटने वाला होता है ना, तो उसे मैंने इस तरीके से प्लास्टिक की जो कोई भी प्लास्टिक आप ले लीजिए, उसे थोड़ा सा रैप कर लीजिए, फिर इसे कूट लेना है। या फिर आप पेपर में रख लीजिए कपूर और फिनाइल की गोली को, फिर कूट लीजिए, क्योंकि क्योंकि इनकी स्मेल बहुत स्ट्रॉन्ग होती है, तो इसलिए मैंने इस तरीके से किया है। आप चाहें तो पेपर में रख के कूट लीजिए। और ये देखिए आसानी से पाउडर तैयार हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो आपको जितना सॉल्यूशन बनाना हो उतना पानी ऐड करेंगे, लेकिन मैं यहाँ पर दो छोटी बोतल के बराबर में बना रही हूँ। जो कोल्ड ड्रिंक वाली छोटी बोतल होती है ना, तो वो उतना मैं बना रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर एक गिलास पानी लिया है और इसमें डालेंगे एक चम्मच भर के नमक और इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। और इसमें हम डालेंगे एक चीज़ और जो है लौंग। और यहाँ पर देखिए मेरे पास लौंग का पाउडर है, तो मैं वहाँ पर पाउडर ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास पाउडर नहीं है तो आप इसे साबुत जो लौंग है ना वो भी ऐड कर सकते हैं। जब आप लौंग साबुत ऐड करेंगे तो आपको क्या करना है, इसे थोड़ी देर छोड़ देना है ताकि जो लौंग का फ्लेवर है अच्छी तरीके से पानी में ऐड हो जाए। तो इसमें मैंने एक छोटी चम्मच भर के लौंग का पाउडर डाल दिया है और इसे डाल के अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। अब ये तैयार हो गया है। अब इसे हमें कुछ नहीं करना, बस एक बॉटल में भर लेना है। जो भी आपके पास खाली बॉटल है उसमें भर लीजिए। स्प्रे वाली है, कॉलिन की जो बॉटल होती है वो खाली हो जाती है, आप उसमें भर लीजिए। या इस तरीके जो स्प्रे बॉटल आते हैं बाज़ार में सस्ते वाले, आप वो भी ले सकते हैं, उसमें भी भर के आप इसे जहाँ भी आपको लगे कि यहाँ पर कीड़े मकोड़े छिपकली आते हैं और बरसात के दिनों में छोटे-छोटे पंख वाले कीड़े बहुत ज़्यादा आते हैं, तो वहाँ पर आपको स्प्रे कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक कोल्ड ड्रिंक की बोतल है, इसमें भर लिया। आप यहाँ पे छेद कर लीजिए, इसमें स्प्रे तो नहीं हो सकता, लेकिन छेद करके आप जहाँ भी आपको लगे कीड़े मकोड़े आते हैं वहाँ पे आप इसे डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं खिड़की की जो खिड़की है ना उसके जाली होती है उसके पीछे ज़रूर डालिए। इस तरह के किनारे जो होते हैं ना वहाँ पे आप ज़रूर डालें, वहाँ पे ज़्यादा छिपकली और जो मच्छर मक्खी होते हैं वो ज़्यादा आते हैं। और जो गेट होते हैं ना उनके आसपास जो चौखट होते हैं उसके चारों तरफ ज़रूर डालें। और इस तरीके से अगर बॉटल में भर रहे हैं तो इस तरीके से आपको हर जगह स्प्रे कर देना है। और दीवार पे इसके निशान भी नहीं आते हैं, तो इस तरीके से आप आराम से इसे स्प्रे कर सकते हैं और इसे कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगी। जो मच्छर मक्खी कॉकरोच होंगे वो दोबारा नहीं आएंगे। इस तरीके से आप एक बार ज़रूर इसे अपनाइएगा। टिप्स आपको थोड़ा सा भी यूज़फुल लगता है, पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, ये भी मच्छर के लिए बहुत ज़्यादा कारगर है ये टिप्स। इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए प्याज, तेज़पत्ता, रुई और सूखी लाल मिर्च और लौंग चाहिए हमें। तो यहाँ पर जो सूखी लाल मिर्च है ना, ये तीखा वाला नहीं है मेरा, जो मैं मिर्ची ले रही हूँ कम तीखा है। तो अगर आपके पास तीखा वाला है तो आप इसके सीड्स निकाल दें, फिर उसके बाद यूज़ करें, या फिर इसकी डंडियाँ जो होती है ना सूखी लाल मिर्ची की, वो आप ले सकते हैं यहाँ पर। और प्याज के हमें छिलके चाहिए, प्याज नहीं लेना है हमें, सिर्फ प्याज के छिलके लेने हैं। तो इस तरीके से मैं प्याज के छिलके निकाल लूँगी। और जो सूखी लाल मिर्च है और जो तेज़ पत्ता है, प्याज के छिलके, उसे हमें छोटे-छोटे इस तरीके से कट कर लेना है। कट करने से आसानी होगा क्योंकि हम इसे जलाने वाले हैं। तो यहाँ पे इसे छोटे-छोटे पीसेस में हमें कट कर लेने हैं। आप चाहे तो हाथ से भी इसे तोड़ सकते हैं, कैंची से आसानी से होता है। और मिर्ची जो है इसे भी हम कट कर लेंगे, तेज़ पत्ता है इसे भी हम कट कर लेंगे। तेज़ पत्ता से हमारे खाने का स्वाद तो बढ़ता ही है, इससे आप जो घर में मच्छर मक्खी आते हैं ना उसे भी आप भगा सकते हैं। तो तेज़ पत्ता से और बहुत सारे ऐसे किचन टिप्स मैंने शेयर किए हैं तेज़ पत्ता वाले, आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। जो ऊपर जो आई बटन होगा ना वहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो करें और लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि कैसी लगी, और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो देखिए मैंने सारी चीज़ों को कट कर लिया है और रुई लेना है, जो रुई हम बत्ती बनाने के लिए यूज़ करते हैं ना, बस थोड़ा ज़्यादा बड़ा लीजिए और उसे थोड़ा पतला कर लेना है। और इस तरीके से जो हमने कट किए थे तेज़ पत्ता, प्याज के छिलके, लौंग, और इस तरीके से हमें रुई में लपेट लेना है। जैसे हम बत्ती बनाते हैं ना, बस उसी तरीके से हमें इसे रोल कर लेना है। आप चाहें तो यहाँ पर कॉटन का कोई कपड़ा भी ले सकते हैं। मैंने रुई लिया, कॉटन लिया है, जो बत्ती बनाने का यूज़ करते हैं ना वही लिया। बस इसे इस तरीके से कोई भी मिट्टी का बर्तन हो आप ले सकते हैं, या फिर कोई स्टील का जो पुराना बर्तन हो वो भी ले सकते हैं। अब इसमें एक चीज़ और डालेंगे, वो है नीम का तेल। नीम का तेल की रेसिपी मैंने शेयर की है, कैसे इसे बनाते हैं आप देख सकते हैं मेरे चैनल पर। और आप अगर आपके पास नीम का तेल नहीं है तो आप ले सकते हैं यहाँ पर सरसों तेल, जो कड़वा होता है, और इसे हमें जला लेना है। जलाने के बाद आपको ऐसी जगह पर रखना है जहाँ से मच्छर आते हैं। तो जैसे बालकनी हुआ, गेट के पास हुआ, तो उस एरिया पे आप इसे जला के रख दीजिए और शाम के टाइम इसे कीजिएगा। और जब ये जल जाए पूरी तरीके से, जब इसे धुआं निकलने लगे ना, उसके बाद इसे आप घर के अंदर ले आइए। घर के अंदर लाने के बाद थोड़ी देर अपने गेट, खिड़की, दरवाजे सब बंद कर दीजिए।
हो सके तो आप थोड़ी देर फ़ैन भी बंद कर दीजिए। और इसका जो धुआं है ना बहुत कड़वा है, इसकी स्मेल से मच्छर बिल्कुल भी आएंगे नहीं और जो मक्खी मच्छर घर के अंदर रहेंगे ना वो सारे मर जाएंगे। तो इस टिप्स को एक बार ज़रूर फॉलो कीजिएगा।
और इस वीडियो को ढेर सारा प्यार देने के लिए एक लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए और ये सब करना बिल्कुल फ्री है। मैं आपसे फिर मिलूंगी नए वीडियो में। Bye bye.